हाय बच्चा लोगों, कैसे हैं आप? और मैं विनय गुप्ता स्वागत करता हूं आपका अपने favourite channel Kjb science easy learning. बच्चों, आज हम लाए हैं आपके लिए कार्बन कंपाउंड का एक इम्पोर्टेंट टॉपिक functional groups. बच्चों <coughs> टफ टॉपिक है और हमें प्रॉपरली समझ में आना चाहिए, तो इसके लिए आप प्रॉपरली इस वीडियो को ढंग से वॉच करें। तो बच्चों, functional group होता क्या है पहले आपको वो पता होना चाहिए। functional group बच्चों, एन एटम और ग्रुप ऑफ एटम। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए बच्चा लोगों, एटम हो सकता है अकेला या group of atoms. Clear? Present in a molecule, किसी मॉलिक्यूल में प्रेजेंट होगा। ओके, विच डिटरमाइंस द, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, which determines the characteristics property of the organic compound. Okay, is called functional group. सबको समझ में आ रहा है बच्चों? तो इस बात को बहुत अंडरलाइन कर दीजिए आप, characteristics property of organic compound. Paper में आता है कि क्या कहलाता है, जो कौन सा पार्ट ऑर्गेनिक कंपाउंड का करेक्टरिस्टिक्स प्रॉपर्टी को डिसाइड करता है, दैट इज फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज को डिसाइड करता है, दैट इज क्या होता है बच्चों, functional group. क्लियर? पक्का ढंग से वॉच करना है, बहुत टफ टॉपिक है बच्चों। तो चलिए कौन-कौन से functional group हमारे सिलेबस में है वो आपको मैं बता दूं। ओके, तो functional group की एक टेबल आपको पता होनी चाहिए। तो टाइप्स ऑफ functional group जो हमारे सिलेबस में है, ओके, कैसे करेंगे इसे बच्चों, इधर। क्लियर? सबसे पहला आपको मैं बता दूं बच्चों, एल्कोहल, एल्कोहलिक functional group है। क्लियर? समझ में आ रहा है सबको?
अब अल्कोहलिक FUNCTIONAL GROUP को बच्चों हम किससे शो करते हैं? दैट इज ओ एच से। याद रखिए ओ एच जिस कंपाउंड में होगा पक्का उसमें अल्कोहलिक FUNCTIONAL GROUP होगा। क्लियर, समझ में आ रहा है? और याद रखिए बच्चों ओ एच से पता चल जाएगा। और जिन कंपाउंड में अल्कोहलिक FUNCTIONAL GROUP होता है बच्चों उन्हें हम अल्कोहल्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अल्कोहल्स। तो पहला सबको समझ में आ गया, ढंग से आ गया बच्चों। अल्कोहलिक FUNCTIONAL GROUP किससे रिप्रेजेंट करते हैं ये बहुत ज़रूरी है बच्चों, ये ज़रूर आप बॉक्स में डाल दीजिए, दैट इज ओ एच। क्लियर। दूसरा बच्चों आपके सामने है that is carboxylic acid group. सबको आ रहा है ना पक्का? दैट इज सी ओ ओ एच। इसको हम चाहें तो स्ट्रक्चरली ऐसे बना सकते हैं सी ओ ओ एच। कार्बन के ऑल फोर वैलेंसीज के लिए ऑक्सीजन की दो होती हैं। और जिन कंपाउंड में कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप होता है उसे हम बच्चों क्या बोलेंगे? कार्बोक्सिलिक एसिड्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Carboxylic acid. सबको आया यहाँ तक? पक्का आ रहा है ना? ढंग से बोला करिए सारे बच्चे। चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं बच्चों। चलिए third is the aldehyde, aldehydic group. Aldehydic group बच्चों सी एच ओ से रिप्रेजेंट किया जाता है, जिसमें भी सी एच ओ होगा दैट इज एल्डिहाइड कहेगा। ओके, सी एच ओ इसको हम चाहें तो स्ट्रक्चरली ऐसे शो कर सकते हैं सी ओ एच। देखिए ऑक्सीजन के दो हो गए, कार्बन के चार हो गए। और जिन कंपाउंड में एल्डिहाइड ग्रुप होता है बच्चों उन्हें हम क्या कहेंगे? एल्डिहाइड्स बोलेंगे। क्या बोलेंगे? एल्डिहाइड्स। इसी तरह बच्चों नेक्स्ट आपका आता है फोर्थ, और फोर्थ में है बच्चों कीटोनिक ग्रुप। कीटोनिक ग्रुप, और कीटोनिक ग्रुप बच्चों इस तरह से होता है सी ओ, मतलब ये हमेशा मिडिल इन द चेन पाया जाएगा। ये इस बात को याद रख लेना, middle in carbon chain, carbon chain के बिल्कुल बीच में होगा। क्लियर? बहुत important, very very important. Okay, हम चाहें तो इसको ऐसे भी शो कर सकते हैं इस तरह से, एक ही बात है क्योंकि ये दो वैलेंसीज हैं, ये फ्री हैं, एक ही बात है। क्लियर सबको आ रहा है? और जिन कंपाउंड्स में कीटोनिक ग्रुप होता है उन्हें हम क्या कहेंगे? कीटोन्स कहते हैं। क्या कहते हैं? कीटोन्स। नेक्स्ट बच्चों आपका आता है फिफ्थ नंबर पर, इधर देखेंगे, क्लियर। फिफ्थ नंबर पे बच्चों आते हैं आपके बच्चों amines, amino group. Clear. Amino group होता है बच्चों एन एच टू। चाहे तो हम ऐसे बना सकते हैं एन एच और एच, और जिन कंपाउंड्स में अमीनो ग्रुप होता है उन्हें हम क्या कहते हैं, amines. Okay, and next six है बच्चों आपका, six is the halo group. कौन सा ग्रुप बच्चों? Halo group. Halo group X से लिखते हैं। एक्स की जगह क्या क्या आ सकता है आपका? एफ आ सकता है, सी एल आ सकता है, बी आर आ सकता है, आई आ सकता है। क्लियर, पक्का आ रहा है? और जिन कंपाउंड्स में हेलो ग्रुप्स होते हैं बच्चों उन्हें हम हेलाइड्स कहते हैं। क्या कहते हैं? हेलाइड्स। अब हमें जो पढ़ने हैं, हमारे सिलेबस में अमीनो ग्रुप नहीं पूछा जाता है, जो बचे हुए पांच है वो पूछे जाते हैं। तो एक एक करके हम पढ़ते हैं और इस वीडियो में हम केवल डिस्कस करेंगे एल्कोहल्स के बारे में। तो आज आप एल्कोहल्स को प्रॉपरली ढंग से वॉच करने जा रहे हैं। एक वीडियो में हम एक functional group को डिस्कस करेंगे जिससे कि आपको प्रॉपरली समझ में आ जाए। functional group आप सभी को समझ में आ रहा होगा। क्लियर? टेबल पूरी प्रॉपरली सबको आनी चाहिए। functional group क्या होते हैं एक और बार आप वापस से देख सकते हैं। एटम और group of atom present in the molecules which determine the characteristics property of the organic compound. Clear? पक्का ये सबको आ गई? क्लियर? जैसे आप, आप कैसे प्रूव करेंगे आप ह्यूमन हैं, क्योंकि आपकी सारी प्रॉपर्टीज जो ह्यूमन स्पीसीज से मैच करती है, होमो सेपियंस से, वो हैं। इसी तरह किसी में कोई पर्टिकुलर functional group है, वो उस पर्टिकुलर functional group के द्वारा पैदा होने वाली प्रॉपर्टीज को डिस्क्राइब करेगा। तो सबसे पहले हम जो पढ़ने जा रहे हैं बच्चों, that is alcohols. Detail में पढ़ने जा रहे हैं एल्कोहल्स। क्लियर? चलिए, एल्कोहल्स बच्चों क्या, तो वो organic compound, the organic compounds, organic compounds that contain OH group Okay, are called alcohols. ये सबको आ रहा है बच्चा लोगों, जिनमें कौन सा अंडरलाइन कर देंगे, जिनमें कौन सा functional group होगा, OH ग्रुप होगा। क्लियर? जैसे एग्जांपल देखिए, अब मैं आपको बता रहा हूँ कौन कौन बताएगा एग्जाम्पल्स में, बताना मुझे क्या ये अल्कोहल है, C H three O H, क्या ये अल्कोहल है, ऐसे पूछेगा। Identify which contain alcoholic functional group, तो इसमें है यस दिस इज, इसमें ओ एच है तो ये होगा। क्लियर? हमसे बोलेगा C two H five O H, क्या इसमें अल्कोहलिक functional group है? बिल्कुल ऐसा, क्योंकि इसमें ओ एच दिख रहा है आपको। चलिए एच ओ एच, क्या इसमें अल्कोहलिक functional group है आपका? जैसे ही बच्चों ने कहा, अरे ओ एच दिख रहा है होगा ना भैया, दिस इज नॉट अल्कोहल बच्चों, ये अल्कोहल नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये एल ऑर्गेनिक कंपाउंड ही नहीं है। ये तो मैंने वाटर जो है एच टू ओ उसको एच ओ एच लिख दिया है। समझ में आया? क्लियर? पक्का आ रहा है ना? तो दिस इज नॉट अल्कोहल। तो किस तरह से इनकी नेमिंग करते हैं वो टफ है, पेपर में आता है, ढंग से देखेंगे। नेमिंग ऑफ अल्कोहल्स इधर देखेंगे बच्चों। ओके, नेमिंग ऑफ अल्कोहल कैसे करेंगे वो इधर देखिए आप, बहुत अच्छा टॉपिक है और पेपर में बहुत अच्छी तरह से पूछा जाता है। सबसे पहले आपको मैं इनका जीएफ बता दूं, इनका जनरल फॉर्मूला क्या होता है। आपको बस एल्काइल ग्रुप का जनरल फॉर्मूला आना चाहिए, C N H two N plus one, और उसकी जगह एच हटाया हमने एल्केन में से और ओ एच तो क्या हो गया जनरल फॉर्मूला? सारे बच्चे एक साथ रिपीट करेंगे, C N H two N plus one O H. पक्का आ रहा है कि नहीं आ रहा है? सबको आ रहा है ना? अब बच्चों इनका जब हम आईयूपीएसी नेम रखेंगे, इनका कॉमन नेम भी होता है, ढंग से सीखना है पूरे टॉपिक को। कॉमन नेम भी होता है बच्चों और आईयूपीएसी नेम भी होता है। एक पूरा सेशन ही बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों। कॉमन नेम जो होता है बच्चा लोगों, वो इनका कॉमन नेम हम लिखते हैं एल्काइल एल्कोहल।
एल्काइल एल्कोहल, बस बार बार एल्क चेंज करेंगे, जितने कार्बन होंगे उसका वर्ड रूट हम पुट कर देंगे। क्लियर? आईयूपीएसी नेम में जो नाम होता है, ये नाम है एल के नॉल, केवल बार बार एल्क चेंज करेंगे। अब ये अगर आपको समझ में आ गया हो तब हम आगे मूव करेंगे। कंसेप्ट क्लियर हुआ? जीएफ बोलिए क्या है general formula? C N H two N plus one O H, N number of carbon atom, common name alkyl alcohol, clear, और आईयूपीएसी नेम एल्केनॉल। अब यहाँ तक होने के बाद हम कैसे इसको यूज लाएंगे, कैसे करेंगे, वो इधर देखिए, एक एक करके मैं आपको समझा रहा हूँ। सबसे फर्स्ट मेंबर हमने एन इक्वल टू वन रखा। फर्स्ट मेंबर मतलब इसका जो सबसे फर्स्ट मेंबर होगा हमने एन इक्वल टू वन, मतलब एक कार्बन है, कौन कौन पुट कर सकता है फॉर्मूला देखिए सी एन, तो एन की जगह one, C one, two one जा टू और plus one three, C H three O H. अब वन तो कहीं लिखते नहीं है तो सीधा सीधा C H three O H. सबको आ गया कि नहीं आ गया बताइए, सबको आ रहा है? C one H three, one तो अरे वन तो कॉमन सेंस है, वन है, उसमें क्या लिखना। तो बच्चों C H three O H आ गया फर्स्ट मेंबर। और याद रखिए बच्चों लोगों, इसका कॉमन नेम रटना कुछ नहीं है। कॉमन नेम एक कार्बन है, एक कार्बन का वर्ड रूट सबको पता है मीथ होता है। तो बस इस वाले फॉर्मूले में जो आपको इधर दिख रहा है कॉमन नेम का फॉर्मूला क्या है मेरे बच्चों, एल्काइल एल्कोहल, बस मीथ लिख देंगे, एल की जगह नाम आ जाएगा मिथाइल एल्कोहल। आ गया मिथाइल एल्कोहल, कितनी अच्छी तरह आ गया, कंसेप्ट क्लियर हुआ। अगर हमसे पूछे इसका आईयूपीएसी नेम क्या होगा, आईयूपीएसी नेम बच्चों C H three O H carbon एक कंसेप्ट कहता है क्या, देखिए कंसेप्ट को बॉक्स में जरूर डाल लूं बार बार। इधर देखिए एल्केनॉल, एल्केनॉल बस एक कार्बन है तो मिथा मीथेनॉल। अब ये सबको आ गया कि नहीं आ गया, सही से बोलिए, सबको आ रहा है कि नहीं आ रहा है, सबको आ गया है ना। अब आइए बच्चों, आपको अगर पता हो तो इधर देखेंगे हम सारे इधर, अगर हम इसकी स्ट्रक्चर बनाएं तो कैसे बनाएंगे, रटना कुछ नहीं है। स्ट्रक्चर बनाने को पूछेगा कि इसका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला, तो स्ट्रक्चरल फॉर्मूला कैसे, देखो रे देखो, केवल कार्बन को देखो, कितने कार्बन देख रहे हैं इसमें, जल्दी बताइए आप। कार्बन एक ही दिख रहा है, एक कार्बन दिख रहा है तो एक कार्बन बनाया हमने, क्लियर। अब एक कार्बन से कार्बन को पता है कितनी वैलेंसी होती है, चार, सबको पता है। अब की बार मोदी सरकार और कार्बन में मारो डंडे चार, ये सबको आ रहा है, मार दिए हमने चार डंडे। विनय सर तीन हाइड्रोजन है, फटाफट से तीन जगह हाइड्रोजन लगा दी, और एक जगह बस हमने ओ एच लगा दिया। कॉमन सेंस है ओ एच, जो ओ और एच है पक्का बीच में एक डंडा होगा, उसे दिखाने की कोई नीड नहीं होती, कुछ डंडे छुपे हुए अच्छे लगते हैं। क्लियर? तो this is the structural formula of C H three O H. अगर हमसे कहे कि इसका इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाइए, इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर सबको आ रहा है, यस और नो बोलिए, ढंग से समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है बच्चों? इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाने की कुछ नहीं करना होता, एक का डंडा उठाएँगे, एक डंडा उठाएँगे, दो बिंदी लगाएँगे, कुछ नहीं करना, एक डंडा उठाना है, दो डॉट लगानी है, एक सिंगल बॉन्ड की जगह। अब देखिए ओ और एच, यहाँ पे देखिए, इधर इंडिकेट कर रहा हूं मैं, ओ और एच के बीच में आपको पता है एक डंडा होता है, वो दिखाते नहीं, तभी तो ऑक्सीजन की वैलेंसी दो होंगी और हाइड्रोजन की तो एक होती ही होती है। तो हमने कॉमन सेंस है, ये मैंने एच लगा दिया, एक मिनट इधर देखिए, हाँ अब इधर देखिए, यहाँ पे ओ एच है ना, और ओ एच के बीच में सबको पता है एक डंडा होता है, सिंगल बॉन्ड होता है ना, पक्का। तो बच्चों पहले तो हमने एक, एक इसकी जगह दो डॉट लगाई, ओ लगाया। अब पक्का पता है कि इनके बीच में एक सिंगल बॉन्ड होता है, अंडरस्टूड है, छुपा हुआ है, दिखाई नहीं देगा, आपको खुद पता होना चाहिए, तो दो डॉट लगा दी, एच लगा दिया। यहाँ तक सबको आ गया कि नहीं आ गया? पक्का आ गया। अब हमें सबके, अब सुनना, सबके हाइड्रोजन के दो करने हैं, या हाइड्रोजन के दो हो गए, यस और नो बोलिए, इस हाइड्रोजन के दो हो गए, यस और नो बोलिए, इस हाइड्रोजन के दो हो गए, यस और नो बोलिए, इस हाइड्रोजन के दो हो गए। अब कार्बन के आठ करने हैं, ये लोग कार्बन के भी आठ हो गए। कितनी अच्छी तरह समझ में आ रहा है सबको। अब ये ऑक्सीजन के आठ करने हैं यार, ऑक्सीजन के आठ हो ही नहीं रहे हैं विनय सर, दो इधर है और दो इधर है, चार ही हो रहे हैं। तो अपनी तरफ से, अपनी जेब से हम खुद ऑक्सीजन पे चार इलेक्ट्रॉन रख देंगे ऊपर और नीचे, जिससे उसके आठ हो जाए। हो गए। अब देखिए आप, इसके भी आठ हो गए। अब देखिए कितनी अच्छी तरह C H three O H समझ में आया सबको, आया कि नहीं आया बताइए? पक्का आ रहा है, अच्छी तरह से आया सबको इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर। चलिए आज इसका आगे के मेंबर करते हैं और क्लियर हो जाएगा कंसेप्ट। ये सबको आ गया वन। अब आइए इसका सेकंड मेंबर हम ढूंढ के लाते हैं आपके लिए। कौन कौन इसका सेकंड मेंबर पुट करेगा value? Second member, okay, N equals to N equals to two. कौन कौन एन इक्वल्स टू पुट करेगा जल्दी बोलो फटाफट से। सी टू फॉर्मूला याद होना चाहिए, C N H two N plus two plus C N H two N plus one O H, C two H five O H. ये सबको आ गया कि नहीं आ गया? पक्का आ गया C two H five O H. अब जब आपका ये आ गया C two H five O H, तो अब इसका कॉमन नेम और इसका I U P S C name हम कवर अप करेंगे। कौन कौन बताएगा मुझे? चलिए common name I U P S C name. Common name दो कार्बन। देखिए कंसेप्ट देखिए, थोड़ा स्लो मोड में काम किया करें, चीज को ऐसे देखिए कि मैं आपके सामने हूं, और देखिए कितनी अच्छी तरह से बोर्ड पे भी समझ में नहीं आता इतनी अच्छी तरह से आपको। C two H five O H, carbon दो हैं, दो कार्बन ईथ होता है, ईथ और कॉमन नेम का फंडा है एल्काइल एल्कोहल, तो बस एल की जगह ईथ रखा, इथाइल एल्कोहल। सबको आ गया नहीं आ गया मेरे बच्चों? अच्छा आईयूपीएसी नेम का फंडा होता है एल्केनॉल, एल्केनॉल में एल कटा दो, ईथ लगा दो, क्या आ जाएगा बच्चों? ईथेनॉल। बस ईथ लगाना है बार बार। कार्बन दिखा सबको आया बच्चों? बहुत अच्छा टॉपिक है, पक्का ढंग से आ रहा है ना। अब इसकी स्ट्रक्चर बनाएंगे हम, आइए सबको आएगा, सब आता है मेरे बच्चों को। स्ट्रक्चरल फॉर्मूला, स्ट्रक्चरल फॉर्मूला बोलो या स्ट्रक्चर, बात एक ही है। सबसे पहले कार्बन देखो, आप बस आंख बंद करके कार्बन देखो, कितने कार्बन देख रहे हैं? दो, एक और दो। इन दोनों को बस सिंगल बॉन्ड से जोड़ दो आप, जोड़ दिया। अब डंडे पूरे कर दो, डंडे पूरा करना सबको आता है ना। कार्बन में मारो डंडे चार, तो एक तो पड़ा हुआ है, एक दो तीन चार, इसके हो गए। इसी तरह एक दो तीन चार। अब सब जगह एच लगा दो आप आंख बंद करके, H H H H, corner वाले को छोड़ दो ओ एच लगाने के लिए। मैंने बताया था ओ और एच के बीच में एक सिंगल बॉन्ड होता ही है, ये जरूरी है, ये जरूरी है, फिक्स है, वो हम दिखाते नहीं है। मैंने बोला कुछ डंडे छुपे हुए अच्छे लगते हैं। अब हम इसको चाहें तो कंडेंस कर सकते हैं, कंडेंस करना भी सिखा दूं मैं, बहुत ईजी है। कंडेंस्ड फॉर्मूला, अरे आपके पास वीडियो है, एक एक चीज़ को आप चार चार बार कर देख सकते हैं, समझ में आया ना। और फिर भी आप नहीं पढ़ना चाहते तो मैं कुछ नहीं कर सकता। चलिए आइए कंडेंस कैसे करेंगे। इस कार्बन से आप देखिए कितने हाइड्रोजन लगे हैं, वन टू थ्री, तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ सी एच थ्री। इस कार्बन और इस कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड, इस कार्बन से क्या क्या लगा हुआ है, H H C H two, और क्या लगा हुआ है, O H C H three C H two O H. एक ही बात है, ओके। कंप्लीट करेंगे तो C two H five O H आ जाएगा। सबको आ रहा है कि नहीं आ रहा है मेरे बच्चों लोगों, पक्का?
पक्का आ रहा है ना, ढंग से आ गया, हंड्रेड परसेंट कंडेंस आ गया। अब इसका डॉट स्ट्रक्चर बनाएँगे, तो डॉट स्ट्रक्चर कैसे बनाएँगे सबको आता है, ई डी एस। तरीका देखिए, एक डंडा उठा दो, दो डॉट लगा दो, सी एक डंडा उठाया है, दो डॉट लगाया है, एक डंडा उठाएँगे, दो डॉट लगाएँगे। सबको समझ में आ रहा है बच्चों, पक्का? चलिए, ओ विनय सर, ओ और एच के बीच में तो कोई डंडा नहीं, हम क्या डॉट लगाएँ? कॉमन सेंस है, अंडरस्टूड है, एक होता है, तो हमने एक डॉट लगा दी, दो डॉट लगा दिए। अब यहाँ तक आ गया पक्का। चलिए तो अब हम इनके सर्कल पूरे करते हैं। पहले हाइड्रोजन के करते हैं दो, हाइड्रोजन के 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 दो, ये हो गया क्लियर, हाइड्रोजन के दो। अब कार्बन के एट करते हैं, कलर चेंज कर लेता हूं मैं, जिससे कि आपको और अच्छी तरह से समझ में आ जाए बच्चा लोगों। क्लियर? आपका फेवरेट कलर ले लूं मैं, देखते हैं भाई आ गया है। हाँ, बहुत सारे लोगों का फेवरेट कलर आ गया, पिंक सा पर्पल सा, कौन सा देख रहा है? देखिए कार्बन आठ हो गए। अब इस कार्बन के भी आठ देखो आप, सबको आ रहा है कि नहीं आ रहा है? देखिए कितनी अच्छी तरह से आया। अब बिना सर ऑक्सीजन के तो आठ ही नहीं हो रहे, ऑक्सीजन के दो इधर दो इधर, तो मैंने क्या कंसेप्ट बताया था, एक्स्ट्रा चार लगा दो, ऑक्सीजन के आठ करा दो, ऑक्सीजन के आठ हो गए। अब आइए इस पे क्या करें, ये देखिए इधर this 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 this. अब इससे बेटर आपको कौन इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर एक्सप्लेन कर सकता है? सबको समझ में आ गया कि नहीं आ गया? पक्का आ गया? यस और नो बोलिए, है ना, ढंग से आ गया। मेमो नंबर टू क्लियर हो गया होगा आपका इथेनॉल। आइए चलिए धीरे धीरे बढ़ते हैं। मैंने बोला ना बहुत सारा आराम से वॉच करना है, आराम से ऑब्जर्व करना है इसको। थर्ड पे आ गए हम, third member N equals to क्या रखेंगे, थ्री, थ्री रखेंगे, मतलब बच्चों C three H seven O H, तीन का डबल, डबल में एक ऐड। अब इसका कॉमन नेम सबको पता होना चाहिए, कितने कार्बन, तीन, prop yl alcohol, alkyl alcohol होता है ना, ओके। चलिए आईयूपीएसी नेम कौन कौन बताएगा, जल्दी से लिखिए कमेंट में कौन कौन बोल रहे हैं मुझसे। What is IUPAC name of this compound? That is propanol.
समझ में आ गया कि नहीं आ गया? पक्का आ गया ना ढंग से? चलिए प्रॉप लगा दिया, प्रॉप यहाँ पे भी प्रॉप, बस केवल प्रॉप का खेल था। आइए अब ढंग से सीखना, इसकी कहानी बहुत अच्छी आने वाली है इसकी। अब मैंने क्या किया, तीन कार्बन दिख रहे हैं, तीनों कार्बन स्ट्रक्चर बनानी है, स्ट्रक्चरल फॉर्मूला। क्लियर? तो तीन कार्बन दिख रहे हैं तो एक दो और तीन। सबसे पहले देखो रे देखो, कार्बन को देखो, तो डंडे करो, चार कार्बन में चार, इसके तो दो भगवान ने दे दिए इधर उधर, तो दो और बचे, इसमें एक दिया तो तीन और बचे। अब क्या करें Vinay sir, H H H सब जगह कॉर्नर को छोड़ के सब जगह आंख बंद करके एच लगा दो और कॉर्नर पे ओ एच लगा दो। पक्का आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ढंग से आ रहा है सबको, पक्का अच्छी तरह से बच्चों। अब जो ओ एच जो लग गया है वो अभी मैं बताऊंगा सर कॉर्नर पे क्यों लगा रहे हैं यार आप, आप सेंटर वाले पे क्यों नहीं लगा रहे, वो हम वेट करिए, पहले कॉर्नर पे लगाते हैं ना। अब आइए इसको कंडेंस कौन कौन कर सकता है बच्चा लोगों, है ना। तो देखिए बच्चा पार्टी इधर, तो कंडेंस्ड फॉर्मूला आपको ढंग से करेंगे ना, एक जो मजाक करता है ना उसकी लाइफ में कभी भी कोई चीज़ अच्छी हो ही नहीं सकती पढ़ाई में। तो पढ़ाई के साथ मजाक मत करिए आप, कंडेंस करिए। इस कार्बन पे आपको तीन हाइड्रोजन देख रही है, C H three single bond, C H two, फिर इसको देखिए C H two O H, condense कर दिया। चेक कर लेना C three H seven O H आ जाएगा। क्लियर? चलो मैं चेक करके भी दिखा दूंगा आपको। एक दो तीन, सी थ्री, थ्री टू पाँच two seven, S seven O H. वो बदतमीज है यार, इतना बदतमीज है, क्या कर सकता है इस फॉर्मूले को वो ऐसे भी लिख के दे सकता है इस तरह से, सी थ्री और एस सेवन ए रहे, एक ए रहा एच एट ओ, वो लिख के दे सकता है, आप नहीं लिखेंगे, वो किसी भी तरीके से पूछ सकता है आपसे। यहाँ तक सबको आ गया कि नहीं आ गया? पक्का? अब डॉट स्ट्रक्चर मैं एक और बार बना के दिखा रहा हूँ लास्ट टाइम, ढंग से सीखना है ना। आइए डॉट स्ट्रक्चर बनाते हैं इसकी। तो इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर में ई डी एस कुछ नहीं करना, पहले तो कार्बन कार्बन कार्बन, एक डंडे की जगह दो बिंदी, एक डंडे की जगह दो बिंदी। पहले हमेशा जब भी इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर आए ना, आप बच्चा लोगों हमेशा याद रखा करिए, हमेशा पहले स्ट्रक्चरल फॉर्मूला बनाया करिए। H H H एच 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 क्लियर समझ में आ रहा है? अरे यहाँ पे ओ एच आएगा वेट ओ एच कॉर्नर पे ओ एच था ना? एच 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 और एच ये बन गया। अब आइए इधर, वही डायग्राम इसके दो इसके दो, सबके दो दो करने हैं, हाइड्रोजन के दो करने होते हैं। हाइड्रोजन कहती है हम ए, एक से और दो। अब देखिए इसमें आपको पता है बीच में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, सबको पता है, सबको देख रहे हैं तो दो है ना, दो है भाई। अब इसके भी दो, इसके भी दो, इसके भी दो, क्लियर। अब कार्बन के कितने करने हैं बच्चों, देखते हैं कार्बन के करने हैं एट, दो दो चार, दो छः, दो आठ, दो दो चार, दो छः, दो आठ, आहा दो दो चार, दो छः, दो आठ, आहा हा, और इसके दो, बस ख़त्म। अब इस अब देखिए ऑक्सीजन पे बचे हैं ना चार, तो हमने चार लगा दिए। This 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 this, सबको आ रहा है कि नहीं आ रहा है? देखिए कितनी अच्छी तरह से आ रही है। अब देखिए कितना अच्छा डॉट स्ट्रक्चर बन रहा है, तो पेपर में आएंगे बच्चों जी। अब आपने सोचा, आपने ये बोला नहीं विनय सर, आपने इस वाले प्रोपेनॉल में जो ओ OH है वो इस कॉर्नर पे ही क्यों लगाया है, आपने इस कॉर्नर पे ही क्यों लगाया है? हम आपकी बात नहीं मान रहे, हम तो क्या करेंगे विनय सर, हम इस ओ OH को सेंटर में लगाएंगे। तो आओ सेंटर में लगाते हैं। इसका जो पहला मेंबर था थर्ड वाले का फर्स्ट और थर्ड वाले का सेकंड बना के दिखा रहा हूँ मैं। हम क्या करेंगे, थर्ड वाले के सेकंड में एक, दो और तीन, जो ओ OH है वो हम सेकंड वाले पे लगाएंगे। अब आप सोचो ब्रांच विनय सर फर्स्ट पे लगा दो, मैंने कितनी बार बोला फर्स्ट वाले में ब्रांच ब्रांच नहीं होती, वो स्ट्रक्चर सेम ही रहता है फर्स्ट वाले से। कभी भी फर्स्ट वाले कार्बन पर ब्रांच नहीं लगाते। अब आइए डंडे पूरे करिए, डंडे पूरे करिए तो क्या मैं डायरेक्ट हाइड्रोजन लगा दे रहा हूँ। कितनी हाइड्रोजन आएंगी, थ्री, क्योंकि एक ऑलरेडी है। इस पर तीन हो गए डंडे, वन टू थ्री, तो एक और इस पर थ्री, ये बन गया आपका। अब देखिए सब कुछ चेक कर लेना, इसमें कार्बन भी तीन है, हाइड्रोजन भी थ्री सेवन है और ओ एच भी एक है, सब कुछ सेम है, सबको सेम आया। जब दो मॉलिक्यूल्स का मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम हो बट क्या डिफरेंट हो बच्चों स्ट्रक्चर, उन्हें कहते हैं आइसोमर्स। तो बच्चों ये क्या है, आइसोमर्स है, आइसोमर्स। अब इसका नाम क्या होगा? तो इसका आईयूपीएसी नेम ढंग से सीखना, इधर देखना आईयूपीएसी नेम। पहले मैं आपको इधर ले जाऊं फर्स्ट वाले पे, तो आपने जो OH जो लगाया है, जो हमने OH लगाया है वो हमने फर्स्ट कॉर्नर पे लगाया है ना, तो हम प्रोपेनॉल बोलो या प्रोपेन वन ऑल बोलो, बात एक ही है, क्योंकि OH कौन से कार्बन पे लगा है? फर्स्ट पे लगा है। बट बच्चों अब जो हम यहाँ पे जो हमने OH लगाया है वो OH कौन से नंबर के कार्बन पे लगाया है? सेकंड पे लगाया है, इसलिए वन ऑल ना होके इसका नाम होगा प्रोपेन टू ऑल। सबको आगे के तो हम लिख सकते हैं that is propane one ol and propane two ol are क्या है बच्चों? Isomers. The most important line और वेरी इंपॉर्टेंट। ये सबको आ गया कि नहीं आ गया? पक्की तरह से आ गया ना? यस और नो बोल दीजिए, ढंग से आ गया ना? अब मैं चलिए आपका इसका फोर्थ मेंबर दे रहा हूँ, फिर fifth six seventh eighth nine tenth वो आप खुद करेंगे। आइए इसका फोर्थ मेंबर मैं बता रहा हूँ, पेन डाउन करिए। फोर्थ, सॉरी, पक्का आ रहा है कि नहीं आ रहा है? Fourth member n equals to four, C four H nine O H. Okay clear, पक्का? तो बच्चों इसका कॉमन नेम ब्यूटाइल एल्कोहल, इसका IUPAC name butanol, butyl, but but but. सबको आ रहा है? अब इसकी स्ट्रक्चर सबको आनी चाहिए, पक्का आ रहा है। स्ट्रक्चर बनाएंगे, एक दो तीन चार, चार कार्बन लगा दिए सब जगह hydrogen, H H H H H H और यहाँ पे ओ एच। आप सभी को पता है ओ और एच के बीच में डंडा होता है। अब इसे कंडेंस कर सकते हैं हम, पक्का? तो कंडेंस कर देंगे।
देखते हैं क्या होगा कंडेंस इसका। कंडेंस क्या हो जाएगा? सी एच थ्री अब तो सबको आ रहा है। C H two C H two C H two O H अब इसका ई डी एस बना रहा हूँ। ई डी एस आप खुद बना लेंगे, मैं नहीं बना रहा हूँ। क्लियर? यहाँ तक सबको आ गया? पक्का? पक्का आ गया? अब अब मैं इसका कह हूँ बिना सर मैं इस ओ एच को है ना यहाँ पे नहीं लगा रहा, मैं सेकंड वाले पे लगाऊंगा, बीच वाले पे। क्लियर? तो आइए इसका सेकंड मेंबर पैदा करते हैं। सेकंड, एक दो तीन चार, यहाँ पे लगा दी ओ एच की सरकार। अब डंडे पूरे करिए, थ्री एक टू थ्री। क्लियर? अब इसका आईयूपीएसी नेम जो होगा बच्चों क्या होगा बोलिए? आईयूपीएसी नेम चार कार्बन ब्यूटेन टू ऑल। अब इसका नाम हम ब्यूटेनॉल भी बोल सकते हैं या ब्यूटेन वन ऑल भी बोल सकते हैं। सबको आ रहा है? सबको आ रहा है कि नहीं आ रहा? विनय सर मैं तो ऐसी नहीं बात मानना, मैं तो ऐसे करूंगा, देखिए ऐसे सी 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 सी, और मैं तो यहाँ पे ओ एच लगाऊंगा Vinay sir, three H H two three यहाँ पे लगाऊंगा विनय सर, यहाँ पे लगाऊंगा। तो आपको क्या देखेगा? आपको देखेगा कि इसका नाम थ्री हो जाएगा, one two three. No numbering, this numbering is wrong, ये नंबरिंग रॉन्ग होगी बच्चा लोगों, क्योंकि हम नंबरिंग हमेशा उधर से करते हैं जिधर से functional group पास पड़ता है। वन टू थ्री फोर, तो दिस नंबरिंग इज राइट. सबको आ रहा है। तो अब वही कहानी, इसको हमने बॉक्स में डाल दिया, सबको आ रहा है ना। और इसका नाम होगा that is I U P S C name, same ही रहेगा, that is butane two ol. सबको आ रहा है बच्चों, पक्का आ रहा है ना, हंड्रेड परसेंट आ रहा है, यस और नो बोलिए, पक्का ना। तो बच्चों ये दोनों एक ही हैं, इसलिए बीच में क्या लिख सकता हूँ और, तो क्या कभी ब्यूटेन थ्री ऑल बनेगा? नहीं बनेगा। तो यह सबको आ गए कि नहीं आ गए? सबको आ गए, पक्का आ गए। अभी चार तक मैंने दे दिया है, आप five six seven eight nine ten, ten तक वन वाले बनाएंगे और फाइव वाले में आप जितने पॉसिबल आइसोमर बन सकते हैं वो बनाएंगे, बना सकते हैं आप पक्का। तो आपको ये पूरा टॉपिक समझ में आया होगा जिसमें हमने एल्कोहल्स के बारे में बात की है। किसके बारे में बात की है बच्चों? एल्कोहल्स। नेक्स्ट वीडियो में हम एल्डिहाइड्स और कीटोन्स की बात करेंगे। सबको आ रहा है बच्चों? पक्का आया? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर दोस्तों के साथ। क्लियर? पक्का? बोलो बाबा बच्चों, पक्का आ गया? बोलो बाबा अम्मा की जय। Good night.